Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज यानी कि थर्टींथ दिसंबर के हमारे stocks in news हैं SpiceJet, जो कि ड्रोन से essential goods की डिलीवरी को स्टार्ट करने का प्लान कर रही है, और Vedanta, जिन्होंने कि तेरह रुपए पचास पैसे का इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया है। तो ये दोनों ही टॉपिक हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे इन कंपनीज के हमें शेयर लेने चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें SpiceJet की, तो SpiceJet ने सैटरडे यानी इलेवेंथ दिसंबर को बोला है कि ये drone delivery service introduce करने का प्लान कर रहे हैं, जिससे कि ये वैक्सीन, life-saving medicine और essential goods को ट्रांसपोर्ट करेंगे। और इन्होंने ये भी बोला है कि थ्रोटल एरोस्पेस के साथ इन्होंने पार्टनरशिप करी है, जिसके अंतर्गत थ्रोटल एरोस्पेस इनको 50 से ज्यादा customized high end drones provide करेगी और जो उसका सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट है वो एओलॉजिक के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा। और ये डिफरेंट कैपेसिटी के ड्रोन को अपना इंट्रोड्यूस करने का प्लान कर रहे हैं, जैसे कि जीरो टू फाइव के जी एक कैटेगरी होगी, फाइव टू टेन के जी और टेन टू ट्वेंटी फाइव के जी। और इनका मानना है कि ये इंडिया की जो सप्लाई चेन कैपेबिलिटी है इसको चेंज करने का पोटेंशियल रखता है। और शुरू में कंपनी SpiceJet प्लान कर रही है कि मिड माइल drone डिलीवरीज करेगी। मिड माइल का मतलब कि ये कंज्यूमर तक नहीं पहुंचाएगी, ये कुछ फुलफिलमेंट सेंटर वगैरह तक पहुंचाएगी जहां से मे बी फार्मेसी या कंज्यूमर डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। और फ्यूचर में लास्ट माइल डिलीवरीज यानी कि कंज्यूमर को भी डिलीवर करने का प्लान करेगी। और जो SpiceXpress है, जो एयरलाइन की लॉजिस्टिक आर्म है, वो ये बिजनेस करेगी और इनका कोशिश है कि ये रिमोटेस्ट और farthest corner of the country में पहुंचे, जहां पे कि नॉर्मल ट्रांसपोर्ट, जो रेगुलर ट्रांसपोर्ट होते हैं, वहां पे सड़कों की कमी की वजह से और रिमोट एरिया होने की वजह से पहुंच नहीं पाते, तो उस एरिया को ये टारगेट करेंगे। और शुरू में इनका प्लान है कि ये 10 डिस्ट्रिक्ट और 150 लोकेशन कवर करेंगे और लगभग 25,000 डिलीवरी एक महीने में करेंगे। और इसके अलावा ये अपने डेडिकेटेड ड्रोन पोर्ट्स को भी सेटअप करेंगे डिफरेंट लोकेशन पे, ताकि ये वहां से सब जगह पे डिलीवर कर पाएं। तो अब अगर बात की जाए कि भाई SpiceJet सडनली ये ड्रोन बिजनेस में क्यों घुस रहा है, तो लास्ट ईयर इन्होंने SpiceXpress और कुछ कंपनीज ने मिलकर के एक प्रपोजल सबमिट किया था डीजीसीए, जो कि director general of civil aviation है, उनको इन्होंने प्रपोजल सबमिट किया था कि भाई ये ड्रोन ऑपरेशन में कुछ एक्सपेरिमेंटल टेस्ट कंडक्ट करना चाहते हैं। और ये किया गया था क्योंकि डीजीएससीए ने, डीजीसीए ने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट को इनवाइट किया था। और उसके बाद जो एक्सपेरिमेंट असेसमेंट और मॉनिटरिंग कमेटी है, उन्होंने SpiceXpress को फॉर्मल परमिशन दे दी थी कि भाई ये ड्रोन के ट्रायल्स कर सकते हैं, और उसके चलते अब ये अपना इसमें डिलीवरी शुरू करने का प्लान कर रहे हैं। इसके अलावा अगर थ्रोटल एरोस्पेस की बात की जाए तो उन्होंने 100 आवर्स की टेस्टिंग कंप्लीट कर ली है based on the recommendation of assessment and monitoring committee.
तो अब अगर बात की जाए हमारी सेकंड कंपनी न्यूज यानी कि Vedanta की, तो इनके बोर्ड ने तेरह रुपये पचास पैसे पर इक्विटी शेयर का इंटरिम डिविडेंड अप्रूव कर दिया है और इसकी जो रिकॉर्ड डेट है वो 18 दिसंबर है, यानी कि इससे दो दिन पहले 16 दिसंबर को अगर आप इसके शेयर्स खरीद लेते हैं तो 18 दिसंबर तक वो आपके DEMAT account में आ जाएंगे और आपको इसका डिविडेंड मिल जाएगा। और जो ये तेरह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दिया गया है, इससे कंपनी का पांच हजार उन्नीस करोड़ का खर्चा होगा और इसमें से जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो 65.18% है, यानी कि 5019 करोड़ रुपए में से 3271 करोड़ तो प्रमोटर के पास ही जाएगा। और ये दूसरा इंटरिम डिविडेंड है, इससे पहले 1 सितंबर को भी इसी साल में अठारह रुपए पचास पैसे पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड कंपनी के द्वारा दिया गया था, जिससे कि उनका 6,877 करोड़ का खर्चा हुआ था और इसमें से प्रमोटर को 4,482 करोड़ मिला था। और अगर 2021 की बात की जाए तो कंपनी ने 3,471 करोड़ दिया था, तो इस साल पिछले साल के मुकाबले काफी ज्यादा डिविडेंड दिया है। और अगर इनकी सब्सिडरी Hindustan Zinc की बात की जाए तो उन्होंने भी 7 दिसंबर को अट्ठारह रुपए का इंटरिम डिविडेंड ऐलान किया है और उससे कंपनी का जो खर्चा है वो 7,605 करोड़ के आसपास होगा। और अब अगर बात की जाए कि क्या हमें करंट प्राइस पे Vedanta का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो एक साल में लगभग 143% की रिटर्न, तीन साल में 81% से ज्यादा की रिटर्न। तो ओवरऑल अगर शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो कंपनी ने काफी अच्छी परफॉर्मेंस दी है और इसके अलावा ये बहुत ही अच्छी डिविडेंड पेइंग कंपनी भी है, तो इनकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी रही है। और ब्रोकरेज हाउस रिपोर्ट्स की बात करें तो 8 नवंबर को जियोजीत बीएनपी परिबास ने एक रिपोर्ट पब्लिश की थी और इनका टारगेट 374 बताया था। और अगर हम Ticker Tape के Predictive एनालिसिस को देखें तो उसके हिसाब से भी इसका प्राइस 368 के आसपास आता है और हायर साइड पे 776 और लोअर साइड पे 224। जो फाइनल क्लोजिंग हुई थी फ्राइडे को वो 350 के आसपास हुई थी, तो हम बोल सकते हैं कि अभी अपने एवरेज प्राइस के आसपास या थोड़ा सा नीचे चल रहा है। और अगर फंडामेंटल देखा जाए तो एक लार्ज कैप कंपनी है, 1,30,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, वैल्यूएशन अट्रैक्टिव लगता है, 7 की पी और पीबी रेशियो ऑफ 1.68 काफी अट्रैक्टिव बनाती है इसके वैल्यूएशन को, रिटर्न ऑन इक्विटी काफी अच्छी है, डेट टू इक्विटी भी 0.80 है जो कि ठीक ठाक कही जा सकती है और ओवरऑल प्रॉफिटेबल कंपनी है। तो कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं लगती, कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है, परफॉर्मेंस अच्छी दी है, डिविडेंड अच्छा देती है। और अभी इन्होंने पीछे अनाउंस किया था कि अपने सभी बिजनेसेस को जैसे कि aluminium, oil and gas, iron और, इनको सबको अलग से करके वैल्यू अनलॉकिंग करना चाहती है। उसके बाद इनका शेयर भागा था। बस थोड़ा बहुत जो अगर नेगेटिव साइड की बात की जाए तो इनकी जो मैनेजमेंट है वो सरप्राइजेस देती रहती है, जैसे कि लास्ट ईयर वो डीलिस्ट करना चाह रहे थे और बहुत ही कम प्राइस देना चाह रहे थे और इस बार भी उन्होंने दोबारा से ऐसी इंटेंशन दिखाई है कि वो डीलिस्ट कर सकते हैं। तो ये थोड़ी सी मैनेजमेंट सरप्राइजिंग डिसीजन इनके लेती है, बट अदरवाइज कंपनी अभी भी पोटेंशियल है कि यहाँ से आपको अच्छी खासी रिटर्न दे सकती है।
तो अब अगर हम वापस SpiceJet पे आए और ये बात करें कि क्या इसका शेयर हमें करंट प्राइस पे लेना चाहिए, तो सबसे पहले अगर पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो एक साल में 29% की नेगेटिव रिटर्न, पिछले तीन महीनों में ऑलमोस्ट फ्लैट रिटर्न दिया इन्होंने, एक परसेंट की पॉजिटिव, और एक महीने में भी इनका शेयर चार परसेंट के आसपास गिरा है। तो इन्होंने पास्ट में अपने इन्वेस्टर्स को डिसअपॉइंट किया है, शेयर होल्डर को डिसअपॉइंट किया है, और उसका रीजन भी है क्योंकि ये एक वो सेक्टर है जो कि कोविड से बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ था, तो उसकी वजह से इनके शेयर ने डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस दी है। और अगर हम Ticker Tape के Predictive एनालिसिस को देखें तो वो इसका एवरेज प्राइस 71 के आसपास बताते हैं, हायर साइड पे 85 और लोअर साइड पे 54, और जो फ्राइडे की क्लोजिंग हुई है वो 70.35 पे हुई है, तो हम बोल सकते हैं कि अभी अपने एवरेज प्राइस पे चल रहा है। और अगर हम फंडामेंटल देखें तो एक स्मॉल कैप कंपनी है, 4230 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अदरवाइज ये लॉस मेकिंग कंपनी है, अभी इस टाइम पे सभी जो एयरलाइन रिलेटेड कंपनीज हैं वो लॉस में हैं और इनके ऊपर ह्यूज डेट है, तो ओवरऑल फंडामेंटल अच्छे नहीं लगते हैं। तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में मुझे कभी भी एयरलाइन स्टॉक्स अच्छे नहीं लगे हैं, लेकिन अगर आपको इस सेक्टर पे बिलीव है तो ये आपको न्यूज़ बेस्ड इंपैक्ट दे सकते हैं। कभी भी कोई पॉजिटिव न्यूज़ आएगी, जैसे कि भाई अभी जनवरी तक एक्सटेंड कर दिया गया है इंटरनेशनल एयरलाइंस, इंटरनेशनल ट्रैवल को, लेकिन अगर वो खुलता है तो पॉजिटिवली रिएक्ट कर सकता है, या जैसे आज ड्रोन की बातें हो रही हैं तो शायद ये पॉजिटिवली रिएक्ट करे। लेकिन ओवरऑल अगर लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो इस सेक्टर में अभी चैलेंजेस है, तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में मैं अवॉइड करूंगा। लेकिन अगर आप लेना चाहते हैं, आपको इस सेक्टर पे बिलीव है, तो आप न्यूज बेस्ड इंपैक्ट के लिए इसको ले सकते हैं और ये यहाँ से 85 के टारगेट प्राइस तक भी जा सकता है आने वाले टाइम में। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के एडवाइस पे ही कीजिए। अगर आप उसके बाद कंफर्टेबल होते हैं तभी आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.